हेलो एवरीवन, चलिए कल तक आ, इससे पहले लेक्चर्स में हमने geography class 6 का आपको हमने चैप्टर 1, चैप्टर 2 और चैप्टर 3 बताया, ठीक है, आप जाके देख सकते हो, ठीक है। यहाँ से हम लोग चैप्टर 4 का स्टार्ट करेंगे। जो मैप है इस चैप्टर में ज़्यादा कुछ है नहीं, तब भी मैं आपको कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर बताऊंगा जो आपको हेल्प करेगा। अब map is a representation of और drawing of the earth surface. Earth के सरफेस का जो रिप्रेजेंटेशन और ड्राइंग बोलेंगे ना, उसको हम लोग मैप बोलते हैं। मैप के कुछ टाइप होते हैं, एक होता है फिजिकल और रिलीफ मैप होता है। इसमें हम लोग natural features of the earth को दिखाते हैं, such as mountains, plateaus, plains, rivers and ocean. इसको हम लोग फिजिकल मैप के थ्रू दिखाते हैं। आपको पता ही होगा फिजिकल मैप होता है, पॉलिटिकल मैप होता है। अगर आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाएगा तो आप कंफ्यूज कर जाओगे, इसलिए यहाँ पे मैंने बताया। तो फिजिकल मैप में हम लोग सिटीज़ को दिखाते हैं, टाउन और विलेजेस को दिखाते हैं, ठीक है। एक थीमेटिक मैप भी होता है, वो क्या दिखाता है, स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन, जैसे रोड हो गया, रेनफॉल मैप हो गया, ये सब थीमेटिक मैप्स में आ जाता है। अगर आप कंपोनेंट्स ऑफ मैप देखोगे तो उसमें हम लोग क्या-क्या कंपोनेंट्स हैं, जैसे हम लोग डिस्टेंस दिखाते हैं, डायरेक्शन दिखाते हैं, सिंबल दिखाते हैं। अगर आप नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट को देखोगे ना तो ये कार्डिनल पॉइंट्स होते हैं। अगर आप फोर इंटरमीडिएट डायरेक्शन भी होता है, जैसे नॉर्थ और ईस्ट के बीच में नॉर्थ ईस्ट होता है, ईस्ट और साउथ के बीच में साउथ ईस्ट होता है, वेस्ट और साउथ के बीच में साउथ वेस्ट होता है, नॉर्थ और साउथ के बीच में साउथ नॉर्थ वेस्ट होता है, ठीक है। ये बहुत प्रैक्टिकल है और बहुत आसान सा बात है, आपको पता ही होगा। देखो मैप में कुछ चीज़ें क्या होता है, ब्लू कलर से हम लोग वाटर बॉडीज को दिखाते हैं, ठीक है, ब्राउन कलर से हम लोग माउंटेन को दिखाते हैं, येलो कलर से हम लोग प्लेट्यू को दिखाते हैं और ग्रीन कलर से प्लेन्स को दिखाते हैं। बेसिक चीज़ है, बहुत बेसिक, class 6 है तो आप मान लो बेसिक ही होगा, तो हम इसमें class 6 का लेवल का ही बात करेंगे, ठीक है। अब देखो चैप्टर 5 है आपका major domains of the earth, ठीक है। देखो जो सॉलिड पोर्शन होता है ना बच्चों, उसको हम लोग लिथोस्फीयर बोलते हैं। ये बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बेस आपका बहुत अच्छा कर देगा। जो गैसियस लेयर होता है ना उसको हम लोग एटमॉस्फेयर बोलते हैं, और वाटर और वाटर वेपर जो होता है उसको हाइड्रो बोलते हैं, हाइड्रोस्फीयर। तो हाइड्रो से आपको पता चल जाएगा कि वाटर और वाटर वेपर का हम बात करेंगे तो हाइड्रोस्फीयर करेंगे, और गैसियस का बात करेंगे तो एटमॉस्फेयर, और सॉलिड पोर्शन जो अर्थ का होगा उसको हम लिथोस्फीयर बोलेंगे। अब बायोस्फीयर क्या होता है, ऐसा सिचुएशन और ऐसा लोकेशन जहां का कॉमन डोमेन हो, जहां पे एटमॉस्फेयर, हाइड्रोस्फीयर और लिथोस्फीयर का common area, that is called, that is called biosphere, जहां पे लाइफ एग्जिस्ट करता है, ठीक है, जहां पे आपको लाइफ एग्जिस्ट करता है। बायोस्फीयर क्या होता है, नैरो जोन होता है। देखो नैरो जोन है where we find a land, water and air together, ठीक है, सब कुछ हमको एक जगह मिलता है, which contain all forms of life, ठीक है, जहां हम लोग रहते हैं, that is called biosphere, ठीक है। अब समझते हैं डिटेल में लिथोस्फीयर क्या होता है। सॉलिड पोर्शन होता है ऑफ the earth, ये ऊपर ही देखा हमने। It comprises the rock of the earth, Crust of crust and the thin layer of the soil. Soil का थिन लेयर हो गया, रॉक हो गया, अर्थ क्रस्ट हो गया, all comprises the lithosphere, contain nutrient elements which sustain the organism, ठीक है। लार्ज लैंड मास है तो उसको हम लोग कंटिनेंट्स बोलेंगे, जैसे Asia is a continent, Europe is a continent, Africa is a continent. अगर ह्यूज वाटर बॉडीज है तो उसको हम लोग ओशियन बेसिन करेंगे, जैसे Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Arctic Ocean, ठीक है, इसको हम लोग देखेंगे, इंडियन ओशियन, ठीक है, उसको हम लोग अभी डिटेल में देखेंगे। Level of sea water remains the same everywhere. देखो वाटर क्या है ना, वाटर सब जगह एक जैसा रहता है। इसका आप एग्जाम्पल देख सकते हो, किसी भी बकेट में किसी भी शेप में आप वाटर डालोगे तो उसका लेवल देखो, अगर मान लो बकेट ऊपर नीचे आया ना, उसका शेप कुछ भी हो, वो उस तरह का शेप ले लेता है। It is the properties the water, ठीक है। तो क्या होता है ना, किसी भी चीज़ का, किसी भी चीज़ का आप रेलवे स्टेशन पे देखना कि ये स्टेशन, अ, स-, समुद्र तल से इतनी ऊंचाई पे है, ऐसा लिखा रहता है हिंदी में। इसका मतलब ये है कि हम लोग जो डिस्टेंस या फिर हाइट जो है ना, वो लेवल ऑफ द सी से नापते हैं, क्योंकि हर इंडिया का, इंडिया ने पूरे वर्ल्ड का जितना भी ओशियन है ना, सबका वाटर लेवल सेम है, लैंड जो है अप्स एंड डाउन होता है, इसलिए the level of sea water remains the same everywhere लिखा हुआ है। Elevation of land is measure from the level of sea which is taken as zero. तो लेवल ऑफ सी को जीरो लिया जाता है, उसको रेफरेंस मान के हम लोग हाइट नापते। बहुत बेसिक से बता रहा हूं, आप इसका नोट्स एट इजी लिख सकते हो और आपको बहुत हेल्प करेगा। देखो हाईएस्ट माउंटेन पीक जो होता है वो है माउंट एवरेस्ट, जो कि 8848 मीटर अबव द सी लेवल है। ये एग्जाम्पल के लिए आप समझ सकते हो। अब ग्रेटेस्ट डेप्थ देखोगे, देखो ऐसा नहीं है कि माउंटेन बहुत बड़ा है, अगर आप ओशन में देखोगे ना, ओशन के अंदर भी बहुत बड़े-बड़े माउंटेन्स टाइप का बना हुआ है। तो ग्रेटेस्ट डेप्थ जो है ना इसका मतलब ग्रेटेस्ट डेप्थ हम बात कर रहे हैं किसका, ओशन का, तो वो eleven hundred twen-, eleven thousand twenty two metre है, जो मैरिना ट्रेंच में रिकॉर्ड किया गया है। ये पैसिफिक ओशन में पाया जाता है, ये फैक्ट है और आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। अब देखते हैं कुछ कुछ एडमंड हिलेरी एग्जाम्पल है, न्यूजीलैंड के हैं, और तेंजिंग नोर्गे शेर्पा इंडिया के। ये पहले मैन थे to climb the Mount Everest on the twenty ninth May 1953, ठीक है। इन्होंने पहले फर्स्ट टाइम माउंट एवरेस्ट पे चढ़ा था, ठीक है। जुनको तेबी जापान के हैं, वो फर्स्ट वुमेन है, आप याद रख सकते हो, ये लोग ऊपर वाले फर्स्ट पर्सन थे, ये फर्स्ट वुमेन है to reach the summit on sixteenth May 1975, ठीक है। अब देखो कोइंसिडेंटली देखो ये सारे के सारे मई में जा रहे हैं, ठीक है, मई में जा रहे हैं, इसका मतलब है कि मई में कुछ ना कुछ फेवरेबल कंडीशन होगा, ठीक है। फर्स्ट इंडियन वुमेन कौन है, वो है बचेंद्री पाल, ये सबको पता होगा, क्लास नाइन्थ या टेंथ के हिंदी के, हिंदी बुक में भी इसका स्टोरी है, ठीक है। अब देखो कुछ कुछ कंटिनेंट के बारे में पढ़ते हैं, तो कितने कंटिनेंट है काउंट करो, Asia, Europe, Africa, North America, South America, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका, इतने इतने आपके क्या है कंटिनेंट है, ठीक है। तो कितने हो गए, 1 2 3 4 5 6 7। लेकिन आप देखोगे ना तो अंटार्कटिका में लाइफ एग्जिस्ट नहीं करता, क्योंकि वहाँ पे ट्वेल्व, अ, ट्वेल्व का ट्वेल्व मंथ जो है ना वहाँ पे बर्फ रहता है, लाइफ एग्जिस्ट नहीं करता। लाइफ एग्जिस्ट के लिए बायोस्फीयर का होना बहुत जरूरी है और बायोस्फीयर लाइफ सपोर्टिव बायोस्फीयर होना चाहिए, ठीक है। तो वहाँ पे नहीं है ऐसा। तो ऑस्ट्रेलिया में भी है, साउथ अम-, साउथ अमेरिका में भी, नॉर्थ अमेरिका में भी, अफ्रीका में भी है, यूरोप में भी और एशिया में भी, ठीक है। Greater part of land mass is lies in the northern hemisphere. आपको मैं मैप दिखाऊंगा, आप देखोगे तो ज्यादातर लैंड जो है ना नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। देखो अर्थ को दो पार्ट में बांटा गया, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और साउदर्न हेमिस्फीयर। इक्वेटर अगर ये है तो इक्वेटर से ऊपर को हम लोग नॉर्दर्न हेमिस्फीयर बोलते हैं और नीचे वाले को हम लोग साउदर्न हेमिस्फीयर बोलते हैं। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में एक लाइन ड्रॉ करेंगे, वो कहलाता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, जो 23 डिग्री एंड हाफ नॉर्थ से चलता है, नॉर्थ लाइन है वो, ठीक है। ऐसे 23 डिग्री एंड हाफ जो है साउथ जो है उसको हम लोग ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न बोलते हैं, ठीक है। तो ये आप याद रख सकते हो। अब देखो एशिया के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। एशिया जहां पे हम लोग रहते हैं ये लार्जेस्ट कंटिनेंट है और ये वर्ल्ड का one by three total land को ये एक्वायर करके रखता है, ठीक है। Lies in the eastern hemisphere, ये ईस्टर्न हेमिस्फीयर में, ठीक है, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। अभी मैं मैप पे दिखाऊंगा। Tropic of Cancer passes through this. तो आपका एक होमवर्क है कि आप देखो कि इंडिया के किस किस स्टेट से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास करता है, ये आपके लिए होमवर्क है, ठीक है। Asia separate from the Europe by Ural mountains. अभी मैप में देखें ऑन the waste, देखो ये आप देखोगे ध्यान से बच्चों देखोगे, यहाँ पे आपका एक उराल माउंटेन्स है, ठीक है, यहाँ पे एक उराल माउंटेन्स है और ये एशिया और यूरोप को इक्वल, इक्वल है, एशिया और यूरोप को डिवाइड करता है। देखो आप देखोगे ना ये पूरा का पूरा जो एरिया है ना, ये पूरा का पूरा ये एरिया आपका यूरोप में रसिया कहा जाता है, ठीक है। तो रसिया ऐसा कंट्री है जिसको यूरोशिया बोला जाता है क्योंकि उसका कुछ पार्ट यूरोप में पार्ट है और कुछ पार्ट उसके एशिया में है, ठीक है, इसलिए उसको यूरो एशिया बोला जाता है। उराल माउंटेन्स यहाँ पे कनेक्टिविटी है, एशिया और यूरोप को कनेक्ट करता है उराल माउंटेन्स, ठीक है, आप ये याद रख सकते हो। देखो उसके बाद लिखा है combined mass of land Europe plus Asia, Euro Asia, ये आपको मैंने बता दिया, ठीक है। अब कुछ कुछ यहाँ पे माउंटेन्स देख लेते हैं। अगर आप देखोगे तो आपके नॉर्थ अमेरिका में जो माउंटेन्स है वो क्या रॉकी माउंटेन्स है, अपलांचियन माउंटेन्स है यहाँ पे। साउथ अमेरिका में आप देखोगे तो एंडीज माउंटेन्स आप याद रख सकते हो, यहाँ पे अमेजन रिवर का बेसिन भी है, ठीक है। उसके बाद देखो अफ्रीका में क्या है, यहाँ पे एटलस माउंटेन, यहाँ पे ही सहारा, सहारा डेजर्ट है, तो सहारा डेजर्ट से ऊपर है। अब देखो Africa is the only continent where all the, all the three lines are, three lines are travel. देखो अगर आप देखोगे ध्यान से, ये लाइन किसका है, ये लाइन आपका इक्वेटर का है, ठीक है। ये लाइन किसका है, ये लाइन ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न का है, और ये लाइन किसका, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर का है। इसका यही ऐसा एक कंटिनेंट है जिसमें तीनों से ये, ये लाइन गुजरती है, ये बहुत ब-, अपने आप में फैक्ट है। वैसे अगर साउथ अमेरिका को आप देखोगे तो इससे इक्वेटर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन जाता है, ऑस्ट्रेलिया से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन जाता है। ये फैक्ट है, ये आपको याद रखना चाहिए, ठीक है। अगर आप यूरोप से देखोगे तो कोई भी लाइन नहीं जाता है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन चाहे वो इक्वेटर, इक्वेटर ऑब्वियस सी बात नहीं जाएगा, और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी, ये तीनों नहीं जाते हैं, ठीक है। अब आप ध्यान से देखो कि अगर मैंने आपको बोला कि अगर मैंने एक लाइन ड्रॉ कर दिया, ये लाइन जो है इक्वेटर का है। अब देखो मोस्ट ऑफ द लैंड जो है ना, मोस्ट ऑफ द लैंड इस एरिया में है, मतलब जो वहां पे लिखा था कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में most of the most of the land है, मोस्ट ऑफ द लैंड है, इसका मतलब ये बातें सही है और आपको मैप में दिख भी रहा है, ठीक है। तो ये नॉर्थ अमेरिका हो गया, ये साउथ अमेरिका हो गया, ये सारे आपके कंटिनेंट है, ठीक है। जो यहाँ पे अपना इंडिया है उससे आप देखो क्या जा रहा है, इससे आपको ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जा रहा है। तो मैप के थ्रू बच्चों याद रखोगे बहुत अच्छे से याद होगा। देखो यहाँ पे पैसिफिक ओशियन है, यहाँ पे सदर्न ओशियन है, ठीक है, यहाँ पे इंडियन ओशियन है। इंडिया ऐसा कंट्री है जिसके नाम पे ओशियन है, उसके अलावा आपको कहीं नहीं दिखेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अटलांटिक ओशियन है, यहाँ आर्टिक ओशियन है, तो आप ओशियन को ऐसे याद रख सकते हो। यहाँ पैसिफिक ओशियन है, बताओ दो जगह पैसिफिक ओशियन इसलिए है कि ये हमने इसको फ्लैट करके देख रहे हैं, इसको हम जब गोल करेंगे तो ये पैसिफिक ओशियन इस पैसिफिक ओशियन से जुड़ जाएगा, ठीक है, इसलिए भी ऐसा आपको दिख रहा है बच्चों, ठीक है। चलिए अगर आप देखोगे तो नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका यहाँ पे कनेक्टिविटी है, तो इस कनेक्टिविटी को हम लोग क्या बोलते हैं, इल्थमस बोलते हैं। तो इल्थमस जो होता है कि नैरो स्ट्रिप होता है जो ज्वाइनिंग करता है किसको, ज्वाइनिंग करता है दो लैंड मास को, ठीक है, तो इसको इल्थमस बोलते हैं। अब देखो इंडिया, ये इंडिया है, ठीक है, ठीक है, ये इंडिया है, ठीक है, थोड़ा बहुत मैंने मैप बनाया, ठीक है, ये इंडिया है और यहाँ पे आपको, यहाँ पे आपको श्रीलंका है। तो इसको जो कनेक्ट कर रहा है इसको हम लोग स्ट्रेट बोलते हैं, क्योंकि ये वाटर बॉडीज को कनेक्ट कर रहा है। तो इस स्ट्रेट का क्या नाम है, जो स्ट्रेट इंडिया और श्रीलंका को कनेक्ट करता है उसको हम लोग पाक स्ट्रेट बोलते हैं, ठीक है। ये ध्यान रखना प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से या किसी भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से फैक्ट है, ठीक है। चलो अब हम लोग एशिया को पढ़ लिया, अब हम लोग थोड़ा सा यूरोप को पढ़ने का कोशिश करते हैं, समझने का कोशिश करते हैं, ठीक है। ये जो आपका यूरो, यूरोप है ना बच्चों, ये स्मॉलर देन एशिया, एशिया से छोटा होगा बेसी बात है, और lies to the west of the Asia, Asia के वेस्ट में लाई करता है, आपको मैप में मैंने दिखाया भी। Arctic circle passes through it, Arctic circle इससे पास कर रहा है, देखो ध्यान से, देखो आर्टिक सर्कल पास कर रहा है, देखो आर्टिक ओशन है, यहाँ पे आर्टिक सर्कल है, ठीक है, यहाँ पे पास कर रहा है, ठीक है। देखो उसके बाद समझो, bounded by water bodies on three side, तीनों साइड से पानी इसके, अ, कवर है, ठीक है। अफ्रीका को आप ध्यान से देखो, सेकेंड लार्जेस्ट कंटिनेंट है आफ्टर एशिया, ठीक है। इक्वेटर जीरो डिग्री लैटिट्यूड, ये run almost middle, almost middle में देखो, ऑलमोस्ट मिडिल में लाई कर रहा है, ये ऑलमोस्ट मिडिल अफ्रीका, ये पूरा अफ्रीका है तो ऑलमोस्ट मिडिल में ये लाई कर रहा है, ठीक है। उसके बाद देखो large part of lies in the north northern hemisphere, उसका लार्ज पार्ट नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, सदर्न में थोड़ा कम है। Only continent in which the tropic of Cancer, Capricorn equator pass, ये मैंने आपको बता दिया। The Sahara desert, world hottest desert, जो इसमें है, ठीक है। सहारा डेजर्ट इसी के अंदर है, इसी कंटिनेंट के अंदर है। Continent bound on all side of ocean, इसके चारों तरफ ओशियन है। तो बताओ अगर चारों तरफ ओशियन होगा तो हम उसको क्या बोलेंगे? आइलैंड बोलेंगे। लेकिन इतना बड़ा है ना कि इसके फीचर्स क्या है, कंटिनेंट वाला है, इसलिए इसको आइलैंड में बोलते हैं। जो स्मॉल मासेस का होता है ना, land mass, small land masses होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उसको हम लोग बोलेंगे आइलैंड कंट्री या आइलैंड बोलेंगे, ठीक है। World longest river Nile flow through it. देखो दो बातें होती है, अगर वर्ल्ड लॉन्गेस्ट रिवर आपसे पूछा जाए तो वो नाइल होती है जो कि अफ्रीका में। अगर ऐसा रिवर जिसका लार्जेस्ट बेसिन है दैट इज कॉल्ड अमेजन, इसमें बच्चों को कंफ्यूजन होता है। दो रिवर, एक होता है, एक है नाइल रिवर, एक है अमेजन रिवर। जो अमेजन ब्राजील और साउथ अमेरिका में है, उसका बेसिन बहुत बड़ा है, मतलब उसके जो बेसिन बहुत बड़ा है ये लंबाई में बड़ा है, ठीक है। दो अलग बातें हैं, मतलब बेसिन बड़ा है मतलब इसमें वाटर ज्यादा है, ठीक है, ऐसे याद रख सकते हो, ठीक है। चलो अब देखते हैं नॉर्थ अमेरिका क्या है, थर्ड लार्जेस्ट है। पहला कौन था? एशिया, उसके बाद कौन आया? अफ्रीका, उसके बाद कौन है? नॉर्दर्न अमेरिका। तो ऐसे भी याद रख सकते हो, हो सकता है सीक्वेंस में आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। Link to the South America by a very narrow strip land called Isthmus of Panama. तो इस्थमिस होता क्या, मैंने आपको बता दिया, उसको हम लोग इस्थमिस ऑफ पनामा बोलते हैं, ठीक है। Completely lies in the northern and western hemisphere, तो नॉर्दर्न और वेस्टर्न हेमिस्फीयर में ये लाई करता है, ठीक है। देखो साउथ अमेरिका अगर देखें उससे नीचे आए मोस्टली और साउदर्न साउदर्न हेमिस्फीयर, मोस्टली ये साउदर्न हेमिस्फीयर में, यहाँ पे एंडीज वर्ल्ड लॉन्गेस्ट माउंटेन है, ठीक है। Mountain range runs through the length from the north to south. देखो मैं दिखाता हूँ, देखो मैप में देखो ये एंडीज माउंटेन, देखो कहाँ से स्टार्ट हुआ। अगर मैं इसको जूम करूँ ये आपको दिखेगा, देखो कहाँ से स्टार्ट हुआ, ये यहाँ से स्टार्ट हुआ और यहाँ तक गया। तो पूरा का पूरा जो इसका वेस्टर्न साइड है ना पूरा ले लिया ऑलमोस्ट। तो ये ऑब्वियस सी बात है इस वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट होगा, तो ये लॉन्गेस्ट शॉर्टेस्ट ये सब याद रखना है, ठीक है, ये सब याद रखना है फैक्चुअल पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। Runs through the world largest river the Amazon, इसी के अंदर जो मैंने ऊपर आपको बताया। अब ऑस्ट्रेलिया देखते हैं, Australia small continent that lies entirely in the southern hemisphere, पूरा का पूरा साउदर्न हेमिस्फीयर में आइलैंड कंटिनेंट है इसको बोलते हैं, क्योंकि देखो ये बहुत बड़ा भी नहीं है लेकिन कंटिनेंट है, लेकिन इसको आइलैंड कंटिनेंट बोलते हैं क्योंकि बहुत बहुत छोटा भी नहीं है, ठीक है। तो इसलिए अफ्रीका को नहीं बोलते, अफ्रीका बहुत बड़ा है, ठीक है। और देखो अंटार्कटिका, यहाँ पे लाइफ नहीं है, completely in southern hemisphere, south pole lies almost at the centre of this, ठीक है, permanently covered with the thick ice sheet, no permanent human settlement, research station. अब यहाँ पे रिसर्च स्टेशन है, वहाँ पे कोई लाइफ नहीं है, लेकिन इंडिया का रिसर्च स्टेशन वहाँ पे है। मैत्री और दक्षिण गंगोत्री, ये दो रिसर्च स्टेशन इंडिया का अंटार्कटिका में, ये आप पॉइंट ऑफ व्यू से, प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से फैक्चुअल में आप याद रखोगे। अब समझते हैं, हमारा लिथोस्फीयर हो गया, अब हम लोग हाइड्रोस्फीयर को समझने का कोशिश करते हैं बच्चों। चलो हाइड्रोस्फीयर क्या होता है, देखो अर्थ क्या है? ब्लू प्लैनेट है। क्यों ब्लू प्लैनेट है? 71% वाटर है और 29% लैंड है, तो ऊपर से क्या दिखेगा? ब्लू दिखेगा, that is called blue planet. Consist of ocean, running water, rivers, lakes, अगर आइस इन ग्लेशियर, इन सबको हाइड्रो, हाइड्रोस्फीयर बोलेंगे। ऐसा नहीं कि ओशियन और, और रिवर्स को मिला के हम हाइड्रोस्फीयर बोलेंगे। जहां जहां वाटर कंटेंट है, even underground water, even the water flow in the atmosphere, ये सारा हाइड्रोस्फीयर कहलाता है, ठीक है। मोर देन 97%, मतलब 97.5% जो है ना अर्थ का जो वाटर है वो ओशियन में पाया जाता है। हमारे पास जो फ्रेश वाटर है वो 2.5% है। इसका और ब्रीफ में हम लोग देखेंगे आगे, ठीक है। ओशियन देखो, मतलब देखो 97.5% जो वाटर है वो ओशियन है, मतलब वो सैलिनिटी ऑफ वाटर है, और हमारा जो फ्रेश वाटर है 2.5% है, ठीक है। उसमें भी बहुत सारे आइस कैप है, आइस के लेवल पे है, ठीक है। देखो अब समझो, ओशियन जो है major part of hydrosphere. Ocean सबसे ज़्यादा ओशियन देखो, अगर हाइड्रोस्फीयर में देखोगे तो मैक्सिमम वाटर जो कंटेंट करता है वो ओशियन में कंटेंट करता है। The three chief movement of ocean water are the waves. अब देखो ओशियन में तीन मूवमेंट होता है, एक होता है वेव्स होता है, एक टाइड्स होता है और एक ओशियन करेंट होता है, ठीक है। तो करेंट मतलब होता है, करेंट मतलब एक होता है, करेंट दो तरीका हो, होता है, एक होता है, एक होता है आपका वार्म करेंट, एक होता है कोल्ड करेंट। तो ये मान लो ओशियन है, ओशियन के ऊपर एक रिवर, मैं कह सकता हूँ वार्म करंट या कोल्ड करंट को एक रिवर, ओशियन के ऊपर जो एक रिवर चल रहा है ना उसको हम लोग करंट बोलते हैं, ठीक है। उसके बारे में हम लोग देखेंगे, अभी class 6 से बच्चों हड़बड़ाना नहीं है, ठीक है। फाइव मेजर, मेजर ओशियन कौन कौन है? Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, Southern Ocean और आर्कटिक ओशियन, ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है। अब पैसिफिक ओशियन के बारे में पढ़ते हैं, ऑलमोस्ट सर्कुलर इन शेप, ठीक है, लार्जेस्ट ओशियन है ये, ठीक है। सबसे बड़ा कौन है? तो पैसिफिक ओशियन है। One by third of the earth में ये लाई करता है। मरीना ट्रेंच जो सबसे डीपेस्ट पार्ट है इसका, वो इसी में लाई करता है। ये सारे फैक्चुअल है, ठीक है। Lies in the Pacific Ocean, Asia, Australia, Northern America, South America, ये सब पैसिफिक ओशियन के पार्ट्स हैं, ठीक है। अटलांटिका जो है वो आप देखोगे तो एस शेप में है, ठीक है। ये फैक्चुअल में आप याद रख सकते हो क्योंकि पैसिफिक के पास जो नंबर आता है वो अटलांटिका आता है। ये सेकेंड लार्जेस्ट है और इसका शेप क्या एस शेप है, ध्यान से देखोगे कुछ इस तरह से ये दिखता है, ठीक है। इसका जो कोस्ट लाइन है वो हाईली इंटेंडेंट है, मतलब आइडियल लोकेशन है for natural harbours and port. मतलब अटलांटिक ओशियन का ऐसा लोकेशन है कि पोर्ट्स हो गया, हार्बर्स हो गया, उसके लिए आइडियल लोकेशन है। अगर आप नॉर्दर्न और साउदर्न अमेरिका, साउथ अमेरिका देखोगे, नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका जो कि वेस्टर्न साइड में ये है, ठीक है, यूरोप और एशिया के ईस्टर्न साइड में आप मैप पे जाके देख सकते हो। इंडियन ओशियन को आप देखोगे तो only ocean name of the country, एक ऐसा ओशियन जो किसी कंट्री के नाम पे, that is called Indian Ocean बच्चों, ठीक है। शेप क्या है इसका? ट्रायंगुलर है। मैं बार बार कह रहा हूं आपको शेप ध्यान पे रखना है, ठीक है। अटलांटिका का शेप देखोगे तो एस शेप है, ये ध्यान पे रखना है आपको, ठीक है। Bound by Asia, west of Africa, east of Australia, ठीक है। ध्यान से देखोगे ये इंडिया है, ठीक है, इसके नीचे ऑस्ट्रेलिया है और यहाँ पे आपको अफ्रीका है। तो इन, इन सब जगह क्या है, इन सब जगह क्या है, इंडियन ओशियन है, ये आपको दिख रहा होगा। इस इंडियन ओशियन के अलावा हमने क्या करा, मान लो ये इंडिया है तो हमने यहाँ पे बोल दिया ये बे ऑफ बंगाल है, ठीक है, ये हमारा अरबिक ओशियन है, ठीक है, ये हमारा इंडियन ओशियन है, ठीक है। तो हमने अपने हिसाब से दिखा दिया इसको, ठीक है। सदर्न ओशियन देखो, encircle continent of Australia and is extend northward to the 60 degree of the south latitude, मतलब ये साउथ लैटिट्यूड 60 डिग्री में ये है, ठीक है। तो बहुत ज्यादा इसको डीपली पढ़ने की जरूरत नहीं है। आर्टिक सर्कल समझो, within Arctic circle and surrounded the north pole, north pole में है आर्टिक सर्कल सबसे ऊपर, ठीक है, यूरोप के ऊपर, ठीक है। Connected with the Pacific Ocean, Pacific Ocean से connected by narrow stretch of shallow water known as Bering Strait. तो आप देखोगे आर्टिक सर्कल जो आपका कनेक्टेड है narrow stretch with Pacific Ocean, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग बेरिंग स्ट्रेट बोलते हैं। I hope आपको ये याद रहेगा, ठीक है। Bound by northern coast of North America and Eurasia, ये मैंने बोला भी कि यूरोप के ऊपर है, ठीक है। अब समझो एटमॉस्फेयर क्या होता है। Earth is surrounded by the layer of gas called atmosphere. तो एटमॉस्फेयर सब जानते हैं, extend up to a height of 1600 kilometre, मतलब एटमॉस्फेयर इतना ज्यादा लंब-, लंबा है, मतलब 1600 किलोमीटर तक जाता है, ठीक है। Atmosphere is divided into 5 layer, 5 layer में डिवाइडेड है, और on the basis of composition, temperature and other properties. इसको और हम लोग आगे क्लास में देखेंगे, अभी आप समझ जाओ। सबसे नीचे जो है ये ट्रोपोस्फियर है, उसके बाद स्ट्रेटोस्फियर है, उसके बाद मेजोस्फीयर है, थर्मोस्फीयर है और एक्सोस्फीयर है। इस लेयर को कॉनिकल ऑर्डर में आप याद रख सकते हो, ठीक है। ये map, map point, map point of view से मैंने बताया, तो आप इसको याद रख सकते हो, ठीक है। अब देखो atmosphere is compose mainly oxygen. Atmosphere में क्या है, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन। मेनली क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि इसमें मैक्सिमम चीजें, देखो आप देखोगे ना, नाइट्रोजन 71 टू 72, 78% है, ठीक है, और ऑक्सीजन 28% है। इन दोनों को जब आप ऐड करोगे तो 99% हो गया, तो क्या लिखा रहेगा, ऑब्वियस सी बात यही दोनों ज्यादा है, ठीक है। अब देखो अदर गैसेस जो है आपके CO2, carbon dioxide, argon and other comprises 1% by volume. इसका मतलब क्या है, मैक्सिमम नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, मतलब almost 99%। Oxygen is the breath of life while the nitrogen helps in growth of living organism. देखो किसी भी प्लांट में नाइट्रोजन को बहुत जरूरत है ग्रोथ के लिए, ठीक है। हमको भी नाइट्रोजन का जरूरत है क्योंकि हमारा जो सेल है ना वो भी उसके अंदर भी नाइट्रोजन पाया जाता है, ठीक है। नाइट्रोजन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। CO2 absorb the heat radiated by the earth, ये एब्जॉर्ब करता है, thereby the keeping the planet warm, ठीक है। Essential for the growth of plants, plants के ग्रोथ के लिए CO2 का बहुत एसेंशियलिटी है, ठीक है। Density of atmosphere vary with the height, जैसे जैसे हाइट जाओगे डेंसिटी वेरी करता है। Density is nothing but mass by volume, ठीक है। चलो अब देखो density is maximum at the sea level, sea level पे डेंसिटी सबसे ज्यादा होता है और डिक्रीज करता है जैसे जैसे हम लोग डेंसिटी ऑफ एयर पे जाते हैं, ठीक है। अब देखो temperature also decreases as we go upward, जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे ना टेम्परेचर गिरता है। अब ये कोई सोचेगा सूरज के नजदीक जा रहे हैं, ऊपर बढ़ रहे हैं तो टेम्परेचर ये होना चाहिए। टेम्परेचर यहाँ क्यों है, just because of ozone layer, ठीक है। और जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे ना तो टेम्परेचर क्या होता है, डिक्रीज हो जाता है, ठीक है। चलो अब हम लोग देखिए air moves from high pressure to low pressure, ये हमेशा ध्यान पे रखना है। एयर आपका हाई प्रेशर से लो प्रेशर जाता है, ये फिक्स है, ठीक है। मूविंग एयर जो उसको हम लोग विंड बोलते हैं, ठीक है। तो दो अलग बातें हैं। अगर एयर मतलब एक बहुत बड़ा चीज हो रहा है, ठीक है, विंड मतलब जो मूविंग एयर है उसको हम एयर, उसको हम लोग विंड बोलेंगे। मतलब अगर ये एयर है दिस इज कॉल्ड विंड, ठीक है। बायोस्फीयर क्या है, आपने पढ़ ही लिया, जहां लाइफ एग्जिस्ट करता है। Narrow zone of contact between the land, water and air, ठीक है। अगर सी ओ टू इंक्रीज कर रहा है तो ग्लोबल टेम्परेचर इंक्रीज करेगा, तो ग्लोबल वार्मिंग होगा। तो ये मैंने शॉर्टकट लिखा है, सी ओ टू का ग्लोबल वार्मिंग से क्या कनेक्टिविटी है ये आप समझो, क्योंकि सी ओ टू बढ़ने से क्या होता है, ग्लोबल टेम्परेचर बढ़ता है, ठीक है। तो ये मैंने आपको बताया। एक और लेक्चर आएगा जिसके थ्रू हम लोग class 6 का geography कंप्लीट कर देंगे बच्चों। टोटल 3 लेक्चर हो जाएंगे, जिसमें एक लेक्चर ऑलरेडी मैंने अपलोड कर दिया। इसको भी आप ध्यान से समझो, ध्यान से पढ़ो, एक एक मैप को आप हाथ से ड्रॉ कर सकते हो। आपको अच्छे से बताने के लिए मैंने एनसीईआरटी के मैप डाले हैं, ठीक है, आप खुद से भी ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। Thank you everyone.